हेलो फ्रेंस कैसो आप सब आज हम इस वीडियो में लूजे में सदा भाहर के बारे में इस यह मेरे इस् ещё वाली वेराइटि ये इसमें दो कलर मेरे पास है एक ये वाइट है तूसरा पिंक है यह आपको आसानी से कहीं भी मिल जाएगी इसमें एक और वेराइटी आती है वो आपको नर्सरी पे मिल जाएगे आसानी से तो आज हम इसकी केर के बारे में बात करेंगे आप इसकी केर कैसे करें यह वाले प्लांट मैंने छोटे से पोट में लगा रखा है और ये वाला प्लांट जो है मैंने एक मिठाई की डिबे में लगा रखा है और आप इसकी गरोध देखिए कितनी सुन्दर हो रही है अगर इस प्लांट की पत्तिया पीली पड़ रही है तो वह और वोटरिंग की वज़े से हैं आप उसे पानी कम दीजिएगा एक टाइम में आप इसे पानी दीजिए अगर आप इसमें ज्यादा फ्लोवर चाहते हो तो कम पानी दीजिएगा अगर सरदियों में आपका प्लांट पीला पड़ रहा है तो वह ज्यादा पानी की वज़े से अगर इसकी पत्तिया छोटी हो रही है फूल भी छोटे हो रहे हैं तो इसका यही कारण होगा बरसात के मुसमें इसे सीर से आसानी से ग्रो कर सकते हो यह मेरे प्लांट मेरे सीर से ग्रो किये हैं आप इसकी कटिंग भी आसानी से लगा सकते हो यह प्लांट आपके पास सालों साल रहेगा मेरे इस प्लांट को कही साल हो गए हैं कि यह नीचे भी कुछ प्लांट आ रहे हैं छोटे-छोटे से देखिए एक प्लांट से बहुत सारे प्लांट हो जाते हैं तो फ्रेंज आपको मेरी वीडियो कैसी लगी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कर दीजिए अगर चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब कर दीजिए मिलते हैं अगली वीडियो में जब तक के लिए बाई